Hi this is X, welcome to all. So आज के इस वीडियो में देखेंगे inventor pro inventor professional 2025 कैसे download करें और किस तरह आपके पीसी में इंस्टॉल करें। इसके लिए सबसे पहले आप सर्च कर लें, फिर उसके बाद जो पहला लिंक आएगा उस पर क्लिक करें और आपको फोर्थ वन में inventor professional का जो ऑप्शन है उस पर सेलेक्ट कर लें। फिर उसके बाद सेलेक्ट करके कंटिन्यू करें और इसके बाद यहाँ आपको आपका ईमेल डालना पड़ेगा। ईमेल डाल के आप लॉगिन कर लें, ठीक है। अकाउंट क्रिएट नहीं किए हैं तो आप ज़रूर जाके देख लें, सेपरेट वीडियो है उसका अकाउंट क्रिएट करने का, वो वीडियो बना चुका हूँ मैं, चैनल पर जाके देख सकते हैं आप how to create account in Autodesk. Okay, उसके ऊपर जाके आप वो सारा इन्फॉर्मेशन देख के अकाउंट क्रिएट कर लें। कैसे सबमिट करना है डॉक्यूमेंट, कौन सा सबमिट नहीं करना है, करना है, सब देख सकते हैं आप वहाँ जाके। ओके, लॉगिन करने के बाद आपको आपकी सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी जो आप पहले फिलअप किए थे अकाउंट क्रिएट करने के वक्त। ओके, फिर उसके बाद फाइनल सबमिट कर दें कि मुझे ये सॉफ्टवेयर चाहिए उस एतबार से। ओके, आपको मिल चुका है। एक्सेस प्रोडक्ट पर क्लिक करें। ओके, आ, उसके बाद मैं फिर से सर्च कर रहा हूँ क्योंकि अभी वहाँ जल्दी नहीं आता, इसलिए रीलोड करना पड़ता है बार बार। सो फिर से सर्च करके मैं यहाँ प्रोडक्ट एंड सर्विसेज पे जाऊँगा, ठीक है। ओके, फिर उसके बाद आप देख सकते हैं मुझे यहाँ मिल जाएगा आसानी के साथ। ओके, जो जो प्रोडक्ट मुझे मिल चुके हैं वो सब इन्फॉर्मेशन है इधर, आई मीन वो सॉफ्टवेयर है यहाँ जिसे आप download कर सकते हैं। ओके, सो सर्च कर लिया इधर मैं, मुझे मिल चुका है वो 2025 वर्जन download करता हूँ मैं। और उसके बाद ये सब ओके, और download अभी हो रहा है download वो। ओके, फिर उसके बाद यस पे क्लिक करना है और आपको डाउनलोडिंग अपने आप हो जाएगा वो, और आप देख सकते हैं हो रहा है download. सो मे बी आपको ये विद इन थ्री जी बी का हो सकता है, जो आपको ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट से पंद्रह मिनट लग जाएंगे download करने के लिए। ओके ओके, सो हो चुका है download. अभी रन पर क्लिक करते हैं।
Installation start हो चुका है। सो मैं इधर वीडियोस को थोड़ा फास्ट नहीं किया, इसलिए अब ज़्यादा वक्त ले रहा है ये। और मैं आपको ख़ास बात आपको बता दूं कि आप ओके इस लाइसेंस को अग्री कर लेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, ठीक है। सो आपको वही बता बात है कि आप अगर आपको download करने के वक्त हो या इंस्टॉल करने के वक्त आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, एरर आता है, तो आप सेपरेट वीडियो बन चुके हैं उस पर आप जाके देख सकते हैं। आप देख के उसका सोल्यूशन ढूंढ लें और यहाँ जाके सोल्यूशन पर मतलब यहाँ अप्लाई करें, ठीक है। अगर आपको सोल्यूशन नहीं मिलता है हमारे दो Videos में जो अभी अपलोड हो चुके हैं, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओके, मैं सुन आपको रिप्लाई दे दूंगा। उसके बाद आपको यहाँ रीस्टार्ट करने की ज़रूरत है विंडोज़ का पीसी को, तो रीस्टार्ट कर लें आप। मैं नॉट नाउ पर क्लिक किया हूँ क्योंकि री, भी रीस्टार्ट करने के लिए ही रिकॉर्ड नहीं होगा, इसलिए मैं नॉट नाउ पर क्लिक किया। और आफ्टर रीस्टार्ट पीसी के बाद मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। अभी ओपन हो चुका है हमारा इंटरफेस। आ, देखते हैं कैसा है, कोई प्रॉब्लम है या वार्निंग इशू, देखते हैं कौन सा भी सिचुएशन सही है नहीं। Okay, so almost done, all clear, सब सही है। सो मैं फर्स्ट टाइम अभी क्रिएट जस्ट पार्ट design कर रहा हूँ, ठीक है। ओके, स्क्वायर शेप का क्यूब ले लेता हूँ मैं एक, फिर उसके बाद उसके अंदर एक काउंटर बोर थ्रेडिंग का आई मीन होल डालता हूँ मैं, जिसमें स्क्रू फिराने के लिए आसानी होगा। वो एतबार से जस्ट design किया हूँ, सिंपल design, सब सही चल रहा है। So okay, thanks for watching.